Welcome back traders and investors. And जैसा कि मैं हम लोगों ने कल बात करी थी कि आज हम इस सीरीज़ के अंदर बात करेंगे स्विंग ट्रेड स्टॉक आइडियाज़। वैसे ये मैंने ओरिजिनली स्टार्ट करना था जब टेन के सब्सक्राइबर्स कंप्लीट हो जाते, बट क्योंकि बीच में थोड़ा सा गैप आ गया उसकी वजह से वो टारगेट नहीं अचीव हो पाया। बट यहाँ पे मैंने इसी टाइम फ्रेम के अराउंड पे सोचा था कि ये सीरीज़ को स्टार्ट करेंगे। रेगुलर सैटरडे संडे अपडेट्स आएंगे इसके एंड इसके चेंजेस भी हम लोग सैटरडे संडे को डिस्कस करेंगे। एंड इसके अंदर हम लोग डिटेल में बात करेंगे कि क्यों वो स्टॉक्स को सेलेक्ट किया गया है, मैंने किन किन स्टॉक्स के अंदर ऑलरेडी पोजीशन बना ली है, उन सारी चीज़ों को भी डिस्कस करते हैं। एंड यहाँ पे आप देख सकते हैं रिटर्न्स जो हम लोग यहाँ पे कंसिडर करेंगे seventeen to eighty seven to eighteen percent, time frame one to three weeks रहने वाला है। एंड यहाँ पे इस स्विंग ट्रेड आइडियाज़ के यहाँ पे खासियत क्या होने वाली है, देखिए डिफरेंट सेक्टर्स के हम लोग स्टॉक लेंगे, होल्डिंग पीरियड बहुत कम है और स्टॉक्स वही लेंगे जिनके अंदर ब्रेकआउट ऑलरेडी आ चुका है। तो first stock of the day is Max Health. अब देखिए यहाँ पे मैक्स हेल्थ ने अपना ऑल टाइम हाई अचीव करा है। एक बार वीकली टाइम फ्रेम पे देखो, यहाँ पे अगर आप देखोगे इससे नीचे कर देते हैं एंड यहाँ पे आप देख सकते हैं इस स्टॉक ने अपना ऑल टाइम हाई जो है उसे ब्रेक करा है, उसके ऊपर क्लोजिंग दी हुई है, जिसकी वजह से एक अच्छा साइन बनता है यहाँ पे। एंड हमने यहाँ पे एंट्री पोजीशन बनाई है। Max Health is one of the stocks जो मैं ऑलरेडी होल्ड कर रहा हूँ। एंड अभी जब मैं आपको दिखाऊंगा कि इनमें रिस्क टू रिवॉर्ड रेशियो कितना है सब में, तो उसके बाद भी मैं आपको एक चीज़ बताऊंगा, तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना। अब देखो यहाँ पे मैक्स हेल्थ के अंदर हुआ क्या कि एक अच्छा ब्रेकआउट आया इस लेवल पे, देखो एक अच्छा ब्रेकआउट आया, उसके बाद स्टॉक हमें यहाँ पे कंसोलिडेट करता हुआ नजर आ रहा है, तो ये एक अच्छा साइन होता है। अब जो जिन लोगों ने फ्रेश एंट्री लेनी है, आपका एंट्री लेवल यहाँ पे बनेगा, पहले स्टॉक में वेट करें, कल के दिन पे मार्केट खुलने के बाद आपका एंट्री लेवल बनेगा फोर सिक्सटी सेवन के ऊपर। बड़ा ब्रेकआउट आने की उम्मीदें हैं यहाँ पे, और अगर एक अच्छा ब्रेकआउट आता है तो इस लेवल के ऊपर आप लोग एंट्री पोजीशन बना सकते हैं। यहाँ पे एंट्री पोजीशन बनाने के बाद में आपको पहला टारगेट बहुत ही छोटा मिलने वाला है, क्योंकि हम लोग यहाँ पे ट्रेलिंग स्टॉप लॉस को बहुत वैल्यू देंगे। एंड यहाँ पे आपको फर्स्ट टारगेट मिलेगा सिर्फ फोर एटी थ्री रुपीज़ का। अगर ब्रेकआउट परसिस्ट कर जाता है यहाँ से तो देखिए फिर हम लोग नेक्स्ट फाइव परसेंट इसी लेवल के अराउंड से यहाँ से यहाँ तक अगर हम देखेंगे तो ये ऑलरेडी हमारा थ्री परसेंट रिटर्न कवर कर चुका है। यहाँ से हम लोग कंसिडर करेंगे और रिटर्न को जो हम लोग का समवेयर क्लोज डाउन टू यहाँ से एक्सपेक्ट करेंगे सिक्स परसेंट के ब्रेकआउट को, क्योंकि ये इसके पास डेटा पे है। एंड हम लोग का टारगेट यहाँ पे फाइव वन एट जाएगा अकॉर्डिंगली। ये हो गया मैक्स हेल्थ के बारे में। स्टॉप लॉस लेवल की अगर हम यहाँ पे बात करें, four forty two point eight five पे एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है, वही स्टॉप लॉस लेवल रहने वाला है। एंड देखिए स्टॉप लॉस हिट कैसे होता है यहाँ पे, वो भी एक बार बात कर लेते हैं। यहाँ पे स्टॉप लॉस तब हिट होता है जब इसके नीचे स्टॉक क्लोजिंग दे और ब्रेकडाउन के समय पे वॉल्यूम्स काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाए। दूसरी चीज़ आपको ये समझनी है कि यहाँ पे देखिए दो दिन जब स्टॉक ने रीटेस्ट करने की कोशिश करी है तो वॉल्यूम्स में भी एक ड्रॉप देखने को मिला था। एंड जब भी ब्रेकआउट आया यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो एक अच्छी वॉल्यूम देखने को मिली थी, which is a good sign. Second stock जो आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं that is Bank of Maharashtra. यहाँ पे अगर आप देखेंगे रिसेंटली बैंक ऑफ महाराष्ट्र ने एक बड़ा ब्रेकआउट लिया एंड एक अच्छी वॉल्यूम के साथ में लिया, तो ये एक हेल्दी साइन है। अब देखिए बैंक ऑफ महाराष्ट्र ने अपनी दूसरी रेजिस्टेंस को भी ब्रेक करके क्लोजिंग दी है जो कि यहाँ पे थी, तो ये एक हेल्दी साइन है यहाँ पे जो हमें देखने को मिला है। कुछ यहाँ पे फैक्टर्स जो कंसिडर करने वाले हैं, क्योंकि मैंने स्टॉक में अभी एंट्री नहीं बनाई है, उनकी बात करते हैं। देखिए आर एस आई थोड़ा सा ओवरसोल्ड जोन में चला गया, बट वहीं पे अगर आप ए डी एक्स को देखेंगे तो उसके अंदर भी पोटेंशियल दिखा रहा है। तो यहाँ पे अगर हम लोग टारगेट्स की बात करें तो हम लोग का फर्स्ट टारगेट जो हमें स्टॉक में देखने को मिलेगा that will be somewhere close down to twenty four rupees. ये हम लोग का फर्स्ट टारगेट है, जैसा हम लोगों ने बात करी ट्रेलिंग स्टॉप लॉस एंड उसके बाद सेकंड टारगेट्स को ट्रेल करेंगे। एंड यहाँ पे second target twenty five point seven four के अराउंड रहने वाला है। यहाँ पे अगर हम बात करें स्टॉप लॉस की तो स्टॉप लॉस आपका रहने वाला है इस लेवल पे twenty one point three eight के अराउंड पे, एंड इसके नीचे क्लोजिंग मिलती है तो आप यहाँ पे इसमें अपने स्टेक को हटा सकते हैं। Third stock which we have here is Repco Home Finance. देखें स्टॉक के अंदर एक ब्रेकआउट अगर आप देखेंगे तो किस तरीके से आया है उसकी बात कर लेते हैं। यहाँ पे देखें स्टॉक में जो ब्रेकआउट हमें देखने को मिला वो एक अच्छे ट्रेंड को ब्रेक करके देखने को मिला एंड ये एक पैटर्न भी होता है। एंड ये सेम पैटर्न पे मैंने दूसरे स्टॉक में एंट्री ली हुई है, वो भी मैं अभी आपको दिखाता हूँ। फिफ्टी ई एम ए से ब्रेकआउट आया which is a good sign. R S I भी देखें अच्छे लेवल्स पे है, ए डी एक्स भी अच्छे लेवल पे है। तो यहाँ पे स्टॉक में हम लोग को अच्छा टारगेट देखने को मिलेगा। ऑलमोस्ट यहाँ पे close down to two seven nine point six zero का हमें टारगेट देखने को मिल रहा है। एंड यहाँ से almost this accounts for sixteen percent of returns. Stop loss की अगर हम यहाँ पे बात करें स्टॉक के अंदर तो that will be somewhere close down to two hundred and twenty के अराउंड पे यहाँ पे स्टॉप लॉस हम लोग का रहने वाला है। ए सी के अंदर अगर आप देखेंगे दोस्तों तो इसके अंदर भी सेम ब्रेकआउट पैटर्न बना था जो अभी मैंने आपको रिसेंटली रेपको होम फाइनेंस में दिखाया। देखिए यहाँ पे भी वही पैटर्न बना, मैंने इस ग्रीन कैंडल पे एंट्री ली थी एंड स्टॉप लॉस मेरा यहाँ पे स्टॉक के अंदर था इस लेवल के अराउंड पे टू एटी सेवन पे। बट देखिए यहाँ पे क्योंकि रेड कैंडल सिर्फ वहां से देखिए ट्रेंड को टच करा और वापस रीटेस्ट कर गया, तो that is a healthy sign. बड़ा ब्रेकआउट आया, ये भी अपने फिफ्टी टू वीक हाई पे है। एंड मैंने इसके अंदर फ्राइडे के दिन पे और पोजीशन भी ऐड करी है जिसकी वजह से मेरी एवरेज प्राइस बढ़ गई है, वो भी मैं अभी आपको दिखाता हूँ। Fifth stock and the last stock which we have here is Aditya Birla Capital. देखिए इसके अंदर अभी एंट्री इनिशिएट नहीं हुई है, इसके अंदर एंट्री इनिशिएट इस लेवल पे तब होगी। देखिए वॉल्यूम अच्छी आई है, ब्रेकआउट आया है, रेजिस्टेंस के ऊपर क्लोजिंग भी मिली है, all healthy signs are there. But यहाँ पे आपको एक चीज़ समझनी है कि यहाँ पे ना अगर आप इस लेवल पे स्टॉक में एंट्री ले रहे हैं तो स्टॉप जो आपका टारगेट है यहाँ से वो बहुत छोटा है, one twenty six point nine five. And second target आपको यहाँ पे स्टॉक में देखने को मिल जाएगा one thirty six point eight seven के अराउंड पे। स्टॉप लॉस की वहीं अगर हम बात करें तो वो रहने वाला है वन ट्वेंटी के लेवल पे। एंड दोस्तों यहाँ पे ये सब इन्फॉर्मेशन है, आप अपना रिसर्च ज़रूर करें क्योंकि आप अपने बेसिस पे ही जो भी है एक्शन लेंगे एंड अपनी रिसर्च ज़रूर करें, that is very important. अगर आप मार्केट में नए हैं तो पेपर ट्रेड करें, वो मैं मुझे लगता है वो ज़्यादा अच्छा एंड ज़्यादा वायबल ऑप्शन है। अब यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं कि मैंने जो स्टॉक्स होल्ड करे हैं, एसी मैंने मैं जैसा मैंने आपको बताया मेरी एवरेज कॉस्ट बढ़ गई, अदरवाइज मेरी entry level two ninety six थी। यहाँ पे आप देख सकते हैं nine point eight three percent का जिस दिन ब्रेकआउट आया उस दिन मैंने बाइंग करी तो एवरेज कॉस्ट थोड़ी सी बढ़ गई। यहाँ पे three point four two percent already मेरी पोजीशन प्लस में है। मैक्स हेल्थ में मैंने यहाँ पे four five three point seven zero पे एंट्री ली थी एंड टारगेट टच हो गया था फोर एटी का, बट मैंने वहाँ पे बुक नहीं करा एंड क्योंकि मेरे को लगता है अभी स्टॉक थोड़ा सा और बुलिश है, मैं स्टॉक को लेकर थोड़ा सा बुलिश हूँ इस वजह से। एंड यहाँ पे आप देख सकते हैं जो मेरा इस समय नेट चेंज चल रहा है। यहाँ पे अगर हम इस एक्सेल की बात करें तो इसके ये थोड़ा सा आपको बेनिफिट दे सकती है, इसे आप देख सकते हैं यहाँ पे। एंड देखें ये सब फर्स्ट टारगेट्स हैं, इसलिए रिस्क रिवॉर्ड रेशियो इतनी कम है, तो उन चीज़ों को डेफिनेटली कंसिडर करिएगा। फिर मिलेंगे नई वीडियो के साथ दोस्तों, उम्मीद करता हूँ ये वीडियो पसंद आई होगी। अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। फिर मिलेंगे नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए शुक्रिया एंड thanks for watching.